जैसे कि फ्रेंड्स आप सब लोग को पता होगा कि एप्लीकेशन डेवलपमेंट के लिए privacy policy का ज़रूरत पड़ता है। जो privacy policy का पेज होता है उसका लिंक एक तो एप्लीकेशन के अंदर हमको पुट करना पड़ता है और दूसरा जो Google Play Console के अंदर हमको एंटर करना पड़ता है जब हम एप्लीकेशन पब्लिश करते हैं। तो चलिए आज का टॉपिक में मैं यही बताने वाला हूँ आप कैसे फ्री में privacy policy जनरेट कर पाएंगे आपका एप्लीकेशन के लिए। और वहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत वगैरह नहीं आने वाला है, क्योंकि ना मैं पिछले डेढ़ साल से यहाँ पे काम कर रहा हूँ और आज तक मेरे को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया है privacy policy को लेकर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। एप्लीकेशन डेवलपमेंट का हर प्रॉब्लम सोल्यूशन का वीडियो और ऑनलाइन अर्निंग का वीडियो हमारे चैनल में आपको मिल जाएगा। इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करें और उसके बाद ऑल के ऊपर क्लिक करें। और उसके साथ साथ वीडियो को एक लाइक भी कर देना यार, वीडियो को बनाने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है। ओके फ्रेंड्स, पर्सनली मैं जहाँ पे privacy policy बनाता हूँ मैं उसके ऊपर आपको बताऊँगा, आप उसको ज़रूर यूज कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। सबसे पहले गूगल में सर्च कर लीजिए app privacy policy generator, नहीं तो ये वाला पेज का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लिंक के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आ सकते हो। ये जो पहला वाला लिंक आप देख रहे हो इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप ये वाला पेज के ऊपर आ जाएंगे। इसका इंटरफेस पहले से कुछ अलग दिख रहा था, लेकिन अभी ये चेंज हो गया है। अभी इसका इंटरफेस कुछ नया डिजाइन में आ रहा है। तो कोई बात नहीं, हम हमारा काम करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले एप्लीकेशन का नेम यहाँ पे एंटर करना होगा। चलिए मैं यहाँ पे एप्लीकेशन का नाम एंटर कर लेता हूँ और उसके नीचे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे आप आपका ईमेल एड्रेस से एंटर कर सकते हो। मैं यहाँ पे मेरा ईमेल एड्रेस एंटर करूँगा और उसके नीचे पर्सनली आइडेंटिफाइबल इन्फॉर्मेशन, इसके अंदर हमको पर्सनली डाटा जो कलेक्ट कर रहे हैं उसको भरना पड़ेगा। तो मेरा एप्लीकेशन के अंदर मैं कुछ भी पर्सनली डाटा यहाँ पे कलेक्ट नहीं कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ we are not collect any personal information when you are using our application. तो ये हो गया। तो इसके नीचे एप्लीकेशन का टाइप, मेरा एप्लीकेशन जैसे कि फ्री में है इसीलिए मैं यहाँ पे फ्री सिलेक्ट करूँगा। और उसके नीचे मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम, तो आपका कौन सा प्लेटफॉर्म है आपका एप्लीकेशन। मेरा androi है, यहाँ पे मैं androi सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप आपका मर्जी से आपका प्लेटफॉर्म यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। तो उसके नीचे पॉलिसी इफेक्टिव डेट, यहाँ पे आज इट इज ऐसे ही रहने दूंगा क्योंकि ना मैं आज एप्लीकेशन को पब्लिश करने वाला हूँ। और इसी ऑप्शन के जस्ट नीचे ओनर टाइप, मैं यहाँ पे इंडिविजुअल के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे मैं इंडिविजुअल के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पे डेवलपर नेम शो कर गया है। तो यहाँ पे मेरा डेवलपर नाम मैं यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ। तो मेरा Google Play Console में यही वाला डेवलपर नाम है। मैं फटाफट सारे यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ। ये सारे चीज़ एंटर करने के बाद यहाँ पे जो आप एरो का निशान देख रहे हैं इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा।
जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको थर्ड पार्टी सर्विस का लिंक ऐड करना होगा। सबसे पहले तो आप देख सकते हो गूगल प्ले सर्विस यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे ठीक रहेगा और उसके नीचे एडमोब है। अगर आप एडमोब का ऐड यूज करते हैं तो एडमोब यूज कर सकते हो। और मैं यहाँ पे फेसबुक को सिलेक्ट करूँगा और फायरबेस को भी यहाँ पे यूज़ करूँगा, क्योंकि ना मैं ये दो चीज़ को एप्लीकेशन में ऐड कर रखा हूँ। और उसके नीचे वन सिग्नल को भी मैं टिक कर लेता हूँ, क्योंकि ना इसको भी मैं यूज़ कर रखा हूँ। ये लिंक्स सारे ऐड करने के बाद फिर से एरो निशान के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो privacy policy and term and condition, ये दोनों चीज़ यहाँ पे बन गया है। मेरा एप्लीकेशन के लिए privacy policy का ज़रूरत है, इसीलिए मैं privacy policy सिलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो साफ साफ यहाँ पे सब कुछ शो कर रहा है। आपको यहाँ से सारे टेक्स्ट को कॉपी कर लेना है। चलिए मैं अभी इसको कॉपी कर लेता हूँ। ध्यान से देखिए, यहाँ से आपको कॉपी कर लेना है ऊपर तक। ये जो बाकी जो नीचे दिस privacy policy वाज ये नहीं करना है, आपको यहाँ से ऊपर तक कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद ब्लॉगर के अंदर आ जाइए। ब्लॉगर के अंदर आने के बाद एक नया पेज यहाँ पे बना लीजिए। जैसे कि पेज का एडिटर ओपन हो जाएगा तो मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। ये privacy policy पेस्ट होने के बाद मैं टाइटल में यहाँ पे कुछ भी भर देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे भर दिया मेरा एप्लीकेशन का नाम privacy policy. अगर आप चाहते हो कि इसके अंदर आप कुछ और ऐड करने के लिए तो आप ज़रूर कर सकते हो। अगर आप नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं थोड़ा ये जो privacy policy ऊपर लिखा गया है इसको थोड़ा मैं हाईलाइट कर देता हूँ हेडिंग करके। और फाइनली मैं यहाँ पे पब्लिश के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे मैं पब्लिश के ऊपर क्लिक किया तो मेरा यहाँ पे privacy policy का पेज बन गया है। तो अभी मैं व्यू के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ, मेरा privacy policy का पेज यहाँ पे खुल जाएगा। आप यहाँ से ये वाला यूआरएल को आप यहाँ से कॉपी कर सकते हो। कॉपी करने के बाद आप आपका एप्लीकेशन के अंदर इसको यूज कर सकते हो और Google Play Console के अंदर इसको भी यूज कर सकते हो। तो आप आराम से इस तरीके से आपका एप्लीकेशन के लिए privacy policy जनरेट कर सकते हो, वो भी फ्री में। यहाँ पे कोई भी दिक्कत वगैरह नहीं आने वाला है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा किस तरह आप आपका एप्लीकेशन के लिए privacy policy बना सकते हो। वीडियो अच्छा लगे तो हमेशा की तरह लाइक और शेयर करिए। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं किसी नया वीडियो के साथ। So finally thanks for watching.